हेलो फिरेंड्ट्स वेलkom टू टेकनिकल एस्टीडी चेनल इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं तो रीजनी के इंपरेंट कौश्ण होंगे इस वीडियो में जोके पार्ट 11 है हैस वीडियो का सो ट्रिक सम को सोल्व करेंगे reasoning पढ़ने वाले हैं, तो reasoning के important question होंगे इस वीडियो में, जो के part 11 है इस वीडियो का, so trick हम question को solve करेंगे, part 10 तक अपने channel पर upload कर चुका हूँ आप मेरे channel playlist साब देख सकते हो video, तो जिसने channel को subscribe नहीं किया है, वो subscribe भी कर ले वीडियो को शुरू करते है, next question है question mark का मान बताईए, तो हमें diagram दिया गया है, इसमें हमें हाँ पर question mark दिया गया है, इसका मान हमें बताना है, तो इसकी trick क्या होगी देखेगा, पहले हम इसमें जो trick लगाएंगे, वो ही trick इसमें लगाएंगे, फिर मैंने कि अगर आप 15 और 6 8 किया, 15 और 6 हो जाएंगे 21, 21 का दुगना हो रहा है हमारा यहाँ पर 42, 21 का दुगना कर देंगा, हम यहाँ पर 42 आएगा, सेम यही देखेंगा, अब हम इसमें भी यह trick हो रहा है गया, 30 और 3 जोड़ देंगा, 33 हो जाएगा, 33 का डबल करेंगा, हम कितना आजाएगा, वो 66 आजाएगा, तो यह trick हमारी इसमें काम कर रही है, तो हम क्या करेंगे, 18 और 6 जोड़ेंगे, 18 और 7 जोड़ेंगे 18 और 7 हो जाएगा, 25 25 का हम डबल कर देंगे तो यह आजाएगा, 50, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, हमारा C, इस टाइप से इस question को करते हैं इसी टाइप से सोचना होता है, इसमें कभी addition की series होती है, कभी cube की होती है, कभी जोडने की होती है, कभी घड़ान की होती है, तो यहाँ पर addition और multiplication की series थी, तो इसका क्या trick लग रही है, 10, 29, 66, 127, इसमें क्या trick लग रही है, उसके बाद अगला time हमें पता करना है, तो यहाँ पर देखेगा, 10, 29, 66 और 127, यह cube के आसपास में हो रहे हैं, देखेगा, 2 का cube करेंगे हम, तो 2 का cube होता है, 8, उसमें हमने 2, 8 कर दिया, तो 10 हो जा रहा है, 2 की cube पिलस 2, फिर 3 की cube होता है, 27, 27 में हमने कितना cube, 2, 8 किया, तो कितना हो गया, 29, इसी तरह से देखेगा, यह 29 हो जा रहा है, फिर 4 की cube होता है हमारा 64, फिर उसमें हमने 2, 8 कर दिया, तो कितना हो हो रहा है 66 हो रहा है देखेगा इसका मन फिर इसी तरह आगे 5 की क्यूब होता 125 125 में हमने 28 28 है तो 5 की क्यूब are 28 तो 127 हो नहीं can 6 की क्यूब करेंगे 6 की क्यूबangen 216 अज़समें 28 करेंगे तो कितना हो जाएगा 18 282 को जायगा 216 UK करना होगा 202 18 इसका right answer होगा हमारा D, यह number series का question था, इसका right answer होगा D, next question है, अगला पद ग्याद कीजिए, तो यहाँ पर series दे रखिए MN, PQ, TU, YZ, तो यह alphabet series से question है, तो यहाँ पर हमें alphabet में ABCD के जो number होते हैं, हमें पता होना चाहिए, तो जैसे के यहाँ पर MN है, तो MN का जो number होता है, वो 13 और 14 होता है, और इसके बाद है PQ, P का होता है 16, और Q का होता है 17, इसके number हो जाएंगे, TU का होता है 20 और 21, फिर YZ का 25 और 26, यह तो सब को पता है, यहाँ पर देखेगा, यहाँ पर A का difference ही चल रहा है, 13 14 में A का difference है, 16 17 में A का difference है, 20 21 में Acussion, 25 26 में A 경찰 difference है, तो हमें पहला अकसर अगर पता चल जा है, तो दूसरा हमें अगला automatic पता चल जाएगा, क्योंकि A का difference होगा तो यहां से हम देखेंगे देखेंगा 13 से 16 के लिए कितना 8 करना पड़ा हमें M से P के लिए कितना number 8 करना पड़ा है 13 3 8 करना पड़ा है फिर 16 से 20 के लिए हमें कितना 8 करना पड़ा है 4 8 करना पड़ा है 4 जोड़ना पड़ा है फिर उसके बाद 20 से 25 के लिए कितना 8 करना पड़ा है 5 तो अब हम क्या करेंगे 25 से आगे जाने के लिए 6 8 करेंगे हम तो 6 8 करेंगे तो 25 और 1 26 26 के बाद alphabets से 1,2,3 सुरू हो जाएगा तो 5 आ जाएगा क्योंकि हम 26 पे 1 हो जाएगा फिर उसके बाद 5 बचेगा तो 5 नंबर जो होता है alphabets में वो होता है हमारा E का तो E हमारा पहला अकसर आ गया देखेगा यहाँ M, P, T, Y है फिर पहला अकसर हमारा E आ चुका है तो E से अगला एक होता है F तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? E, F हो जाएगा इसका राइट आंसर होगा C Nasty question है दिए गए विकल्पों में विसम सब्दु को चुनिए तो यह भी alphabets पर अधारित question है alphabets के नंबर हमें पता होने चाहिए देखेगा यहाँ पर first option को लिएँ N, R, तो N का होता है 14 R का होता है हमारा 18 तो इसमें देखेगा 14 और 4 कितना हो जारा है 18 चार का difference है इन दोनों में फिर देखेगा F का होता है 6 और J का होता है हमारा 10 मैं दूसरो option के बात कर रहा हो तो इसमें भी 4 का difference है फिर M का होता है 13 और Q का होता है हमारा 17 इसमें भी 4 का difference है देखेगा H का होता है हमारा 8 और K का होता है हमारा 11 इसमें 4 का डिफरेंस नहीं है इसमें कितने का डिफरेंस है तीन का इन तीनों में 4 का डिफरेंस है लेकिन इसमें 3 का डिफरेंस है तो यही सबसे अलग होगा यानिके H के सबसे अलग होगा इसका right answer होगा D नेश्ट कोशन दिया है यदि एक विसेश भासा में A.R.M.S. को 5478 के रूप में लिखा जाता है S.T.E.N.G. को 82013 के रूप में लिखा जाता है तो M.S.T.E.R. को के से लिखा जाएगा तो देखेगा सबसे पहले हैं आपर मैंने लिख रखा है A.R.M.S. और S.T.E.N.G. इनके जो कोड दिया हैं A.R.M.S. का कोड दिया है हमें 5478 ये कोड दिया है फिर इसके बाद S.T.E.N.G. का कोड दिया है हमें 82013 अब हमसे पूछा जा रहा है M.S.T.E.R. इसका कोड पूछा जा रहा है तो देखेगा यहाँ पर सबसे पहले M है M का कोड हमारा है 7 तो ये आजाएगा 7 फिर S है इसके बाद S का कोड हमारा कितना है 8 ये आजाएगा 8 फिर T T का कोड है हमारा है यहाँ पर 2 तो ये आजाएगा 2 फिर E E का कोड है हमारा ये 6 तो इसका आंसर हो जाएगा 78204 इसका सी आंसर हो जाएगा